वैश्विक व्यापार गतिशीलता में एक भूकंपीय बदलाव में चीन 2006 के बाद पहली बार संयुक्त राज्य अमेरिका के शीर्ष निर्यातक के रूप में अपनी दीर्घकालिक स्थिति को खोने की ओर अग्रसर है। यह परिवर्तन दो आर्थिक दिग्गजों के बीच बढ़ते तनाव और एक महत्वपूर्ण वैश्विक आपूर्ति श्रृंखला के पुनर्गठन से प्रेरित है। अमेरिकी वाणिज्य विभाग के हालिया आंकड़ों से पता चलता है कि जनवरी से नवंबर के दौरान चीन से अमेरिकी सामान के आयात में 20 परसेंट से अधिक की उल्लेखनीय गिरावट आई है। कुल अमेरिकी आयात में चीन की हिस्सेदारी गिरकर 13.9 परसेंट हो गई है, जो 2004 के बाद से सबसे कम प्रतिशत है। यह गिरावट 2017 के आसपास 21 परसेंट से अधिक के अपने चरम की तुलना में काफ़ी है। चीन को अमेरिकी निर्यात में पूरे वर्ष न्यूनतम वृद्धि देखी गई है। चीन द्वारा छोड़े गए गैप में कदम रखते हुए मेक्सिको पूरे वर्ष के लिए अमेरिका के लिए अग्रणी निर्यातक बनने की स्थिति में है। यह स्थिति 2000 के बाद से उसके पास नहीं है। मेक्सिको से अमेरिकी आयात 2023 में उच्च रिकॉर्ड करने के लिए तैयार है, जो वर्ष के पहले 11 महीनों के लिए कुल का 15 परसेंट से अधिक है। यूरोपीय संघ ने भी अमेरिका को निर्यात में वृद्धि का अनुभव किया है, जो इसी अवधि के दौरान अब तक के उच्चतम स्तर पर पहुँच गया है। अमेरिकी व्यापार पैटर्न में यह बदलाव विशेष रूप से उपभोक्ता इलेक्ट्रॉनिक्स जैसे महत्वपूर्ण उत्पादों के स्रोतों के विविधीकरण में स्पष्ट है, जो पारंपरिक रूप से चीन पर बहुत अधिक निर्भर रहे हैं। विशेष रूप से चीन से स्मार्टफोन आयात में 10 परसेंट की कमी देखी गई है, जबकि भारत से आयात पाँच गुना बढ़ गया है। इसी तरह चीन से लैपटॉप आयात लगभग 30 परसेंट कम हो गया, लेकिन वियतनाम से आयात चौगुना हो गया। यह विविधीकरण अमेरिकी राष्ट्रपति बाइडन प्रशासन की फ्रेंडशोरिंग नीति के अनुरूप है, जो सहयोगी और भागीदार देशों के भीतर आपूर्ति श्रृंखला बनाए रखने के महत्व पर जोर देता है। प्रशासन ने डोनाल्ड ट्रंप के नेतृत्व वाली पिछली सरकार द्वारा लगाए गए चीनी उत्पादों पर 370 बिलियन अमेरिकी डॉलर के टैरिफ को भी बरकरार रखने का विकल्प चुना है। इसके अतिरिक्त 2023 में सात वर्षों में पहली बार चीन के कुल वार्षिक निर्यात में गिरावट आई। अमेरिकी डॉलर में मापा गया निर्यात तीन दशमलव तीन आठ ट्रिलियन अमेरिकी डॉलर था, जो पिछले वर्ष की तुलना में चार दशमलव छह परसेंट की कमी दर्शाता है। इसके विपरीत चीनी निर्यात में एक साल पहले की तुलना में 2022 में सात परसेंट की वृद्धि देखी गई थी। विदेशी शिपमेंट में गिरावट का आखिरी उदाहरण 2016 में देखा गया था, जब 7.7 परसेंट की कमी हुई थी। इसके अलावा उसी वर्ष आयात में भी गिरावट देखी गई, जो 5.5 परसेंट गिरकर 2.56 ट्रिलियन अमेरिकी डॉलर हो गया। इसके परिणामस्वरूप दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था का व्यापार अधिशेष 823 बिलियन अमेरिकी डॉलर हो गया। अमेरिका चीन व्यापार युद्ध के विजेता के रूप में उभरा मेक्सिको।
संयुक्त राज्य अमेरिका द्वारा चीन पर लगाए गए कड़े प्रतिबंधों के मद्देनजर भूराजनीतिक परिदृश्य में एक महत्वपूर्ण बदलाव देखा जा रहा है, जिसमें मेक्सिको एक प्रमुख लाभार्थी के रूप में उभर रहा है। राष्ट्रपति जो बाइडन के दृढ़ रुख, चीन से महत्वपूर्ण प्रौद्योगिकी निर्यात पर टैरिफ और प्रतिबंधों के कारण अमेरिका को बीजिंग के निर्यात में उल्लेखनीय गिरावट आई है। इस बीच अंतर्राष्ट्रीय व्यापार नियमों के जटिल जाल से निपटने के इच्छुक चीनी व्यवसायों के लिए मेक्सिको एक प्रमुख गंतव्य बन गया है। मेक्सिको में चीनी निवेश में वृद्धि एक महत्वपूर्ण विकास है, क्योंकि कंपनियां अमेरिकी प्रतिबंधों को दरकिनार करना चाहती हैं। चीनी कंपनियां मेक्सिको में नए औद्योगिक परिचालन स्थापित कर रही हैं, जो इस क्षेत्र में व्यापार की गतिशीलता को मौलिक रूप से बदल रही हैं। उल्लेखनीय उदाहरणों में hisense शामिल है, जिसने 260 मिलियन अमेरिकी डॉलर की अत्याधुनिक फैक्ट्री में बड़े पैमाने पर उत्पादन शुरू किया, जिसका ध्यान उत्तरी अमेरिकी बाजार के लिए रेफ्रिजरेटर और अन्य उपकरणों के उत्पादन पर केंद्रित था। ऑटोमेकर jac मोटर्स मेक्सिको में एक असेंबली प्लांट स्थापित करके इस दौड़ में शामिल हो गई। ट्रेंड यहीं नहीं रुकता। साइक मोटर ने मेक्सिको में एक फैक्ट्री बनाने की योजना बनाई है, जो चीनी निर्माताओं की नज़र में देश के बढ़ते महत्व को उजागर करती है। डायनामिक्स में यह बदलाव निर्यात के लिए अमेरिका पर निर्भरता कम करने की व्यापक चीनी रणनीति को दर्शाता है। चीनी सरकार डॉलर के विकल्प की तलाश में अंतर्राष्ट्रीय भुगतान में युआन की भूमिका को बढ़ाने की दिशा में भी सक्रिय रूप से काम कर रही है। इस प्रयास में रूस, मध्य पूर्व और दक्षिण अमेरिका जैसे महत्वपूर्ण साझेदारों के साथ लेन देन शामिल है। उदाहरण के लिए, रूस को चीनी निर्यात जनवरी से नवंबर 2023 तक आधे से अधिक बढ़ गया, जिसने पूरे वर्ष के संदर्भ में भी एक रिकॉर्ड स्थापित किया। इसके अलावा, चीन ने उस टाइम फ्रेम के दौरान ऑटोमोबाइल निर्यात में साल दर साल 60 परसेंट की पर्याप्त वृद्धि देखी। इनमें से अधिकांश वाहन गैसोलीन से संचालित होते हैं और चीन में इनकी मांग कम हो रही है। प्रतिक्रिया के रूप में इन वाहनों की मध्य पूर्व और अफ्रीका में सस्ती कीमतों पर मार्केटिंग की जा रही है।
आपको ये जानकारी पसंद आई तो अपनी राय जरूर दें। दुनिया भर के तथ्य और अपडेट जानने के लिए हमें सब्सक्राइब करें।